Cooking are. कौन से ऐसे विटामिन हैं जिनकी जब आप फूड में कुकिंग करते हो तो जिनका लॉस सबसे ज्यादा देखने को मिलता है आपको, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है, कह रहा है vitamin D and vitamin E, option number D कह रहा है राइबोफ्लेविन एंड विटामिन सी। तो देखो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा option number B, that is vitamin करें तो सिर्फ और सिर्फ टू ग्राम फैट है, तो टू इंटू कितना हो जाएगा नाइन, टू इंटू नाइन कितना हो जाएगा एटीन। तीनों को समअप कर देते हैं। एग्जाम्पल है। ऑप्शन नंबर कह रहा सी कह रहा है फूड एलर्जी का एग्जाम्पल है और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है नन ऑफ these, ठीक है। तो देखो यहां पर अगर हम बात करें बॉट्यूलिज्म की तो इसका जो कॉज, अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि the factor commonly used for nitrogen to protein conversion, nitrogen को प्रोटीन में कन्वर्ट करने के लिए कौन से फैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। Hello students, welcome to Swa Education. दोस्तों आज की इस पर्टिकुलर क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं tripura food safety officer में पूछे हुए ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर को। इस क्वेश्चन पेपर की अगर हम बात करें तो इसका नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था 2021 में और जिसका एग्जाम कंडक्ट कराया गया 2022 में। आज की इस वीडियो में हम इस कंप्लीट पेपर को डिस्कस करने वाले हैं, पर्टिकुलरली इसका जो पार्ट बी जो कि आपका टेक्निकल पार्ट है, इसको हम आज के इस पूरे सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको बता दें कि अगर आप फुली फ्लेज्ड प्रिपरेशन करना चाहते हो tripura fso की, तो Swa Education आपके लिए कोर्स लेकर के आया हुआ है। इस कोर्स के फीचर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको पूरे के पूरे सिलेबस का कवरेज मिलेगा, चाहे वो पार्ट ए हो चाहे वो पार्ट बी हो। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करे जाएंगे, लाइव सेशंस भी आपको प्रोवाइड करे जाएंगे। इसके अलावा आपको स्टडी मटेरियल भी मिलता है। इन स्टडी मटेरियल की खास बात यह है कि आप इसको प्रिंट आउट करा कर भी हार्ड कॉपी के फॉर्म में रीड कर सकते हो। इसके अलावा आपको ई बुक्स, टेस्ट सीरीज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी मिलेंगे। अब आते हैं इस कोर्स के प्राइस की तरफ। तो देखो इसका जो एक्चुअल प्राइस था वो टू ट्रिपल नाइन था। अगर आप इस कोर्स पे जाकर के इस एक्चुअल प्राइस को देखोगे और वहां पर आप जाकर के इस कूपन कोड को अप्लाई करोगे जो कि है TPSC CFSO, तो इसके बाद इसका जो प्राइस है वो कम होकर के आपके सामने two thousand two hundred ninety nine rupees का हो जाएगा। तो आइए आगे चलते हैं अपने ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर की तरफ और देखते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पेपर में कैसे क्वेश्चंस को पूछे गए। तो देखिए यहां पर हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की। क्वेश्चन पेपर पर आने से पहले एक बार हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि इसके कितने पार्ट्स होते हैं। तो देखो यहां पर आपको दो पार्ट्स देखने को मिलेंगे इस पर्टिकुलर पेपर में। पार्ट वन जो है उसमें आपके होते हैं ट्वेंटी क्वेश्चंस जो कि टोटली होते हैं नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड के। पार्ट टू जो होता है इसमें होते हैं टोटल सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस जो कि होते हैं टेक्निकल बैकग्राउंड के। तो यहां पर आपको टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो 85 क्वेश्चंस आपको टोटल देखने को मिलेंगे। तो देखो सबसे पहले यहां पर हम डिस्कस कर, ले, कर लेते हैं पार्ट बी के क्वेश्चन नंबर वन को, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर वन है इसमें बताया क्या जा रहा है, इसमें पूछ रहा है आपसे कि FSSAI logo for fortified food is, fortified food के लिए किस लोगो को यहाँ पर यूज करती है एफएसएसएआई। ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर वन कह रहा है कि circle with F and plus sign with ring, मतलब एक सर्किल होता है जिसके अंदर एफ रहता है और एक प्लस साइन रहता है और एक रिंग भी होती है। सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि rectangle with F and plus sign with ring. Second option कह रहा है कि एक रेक्टेंगल रहता है जिसके अंदर एफ रहता है और एक प्लस साइन रहता है along with ring. Third option कह रहा है कि square with an F and a plus sign with ring, और फोर्थ ऑप्शन कह रहा है नन ऑफ द अबव। तो देखिए आगे बढ़ने से पहले यहां पर एक बार लोगो देख लेते हैं कि इसका लोगो होता कैसे एक्चुअल में। तो देखो यहां पर एक प्लस साइन रहता है, एफ लिखा हुआ रहता है और एक इंसर्कल्ड फॉर्म में आपको सर्किल मिलेगा और एक स्क्वायर देखने को मिलता है। तो देखो यहां पर सबसे अंदर एफ देखने को मिलेगा आपको, प्लस एफ, और इंसर्कल्ड रहेगा और सबसे बाहर आपको एक स्क्वायर देखने को मिलता है और कलर इसका होता है ब्लू कलर का। तो ऐसा ही कुछ आपका लोगो होता है और ये लोगो किसी भी अगर पैकेज्ड फूड आइटम में प्रेजेंट है तो इससे हमें ये पता चलता है कि पर्टिकुलर जो फूड प्रोडक्ट है वो फोर्टिफाई किया गया है। तो यहां पर इस पर्टिकुलर लोगो के अकॉर्डिंगली आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, that is square with an F, यानी यहां पर एक स्क्वायर है, एफ लिखा हुआ है and a plus sign with a ring, और एक प्लस साइन भी बना हुआ है अलोंग विद अ रिंग। ठीक है, तो ये हो गया आप एक आपका पर्टिकुलर जो लोगो होता है जो कि प्रेजेंट होता है फोर्टिफाइड फूड में। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन ये है कि आपसे पूछ रहा है eat right India movement is about. Eat right India movement किसके ऊपर बेस्ड था? ऑप्शन ए की अगर हम बात करें तो यहां बोल रहा है eat healthy and eat safe. Option B कह रहा है eat right and eat safe. Option number C कह रहा है eat healthy and eat nutritious. Option D कह रहा है ऑल ऑफ द अबव। तो देखो यहां पर जो ईट राइट इंडिया मूवमेंट चलाया गया था उसका एक पर्टिकुलर थीम था। थीम की अगर हम बात करें तो वहां पर बोला गया था eat healthy, eat safe and eat sustainable. ठीक है, तो यहां पर आपसे क्या बोला गया कि eat healthy, eat safe and eat sustainable. अब ये तीनों तो आपके किसी भी ऑप्शन में दिख नहीं रहे हैं, बट यहां पर कौन सी ऐसी चीजें हैं जो कि इनमें और इन ऑप्शंस में कॉमन है। तो ऑप्शन नंबर वन में आप देखोगे eat healthy and eat safe लिखा हुआ है, सस्टेनेबल यहां पर किसी भी ऑप्शन में मेंशन नहीं किया गया है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number one, that is eat healthy and eat safe. Clear है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछ रहा है कि section number 12 of food safety and standards act 2006 deals with. Section number 12 में क्या मेंशन किया गया है एफएसएसए 2006 का जो सेक्शन नंबर 12 है उसके अंदर। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है functions of central advisory committee, option number B कह रहा है scientific committee, option number C कह रहा है officers and other employees of food authority, option number D कह रहा है general principles to be followed in the administration of act. यहां पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, that is functions of central advisory committee. एक चीज यहां पर ध्यान देने की है, सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी अगर यहां पर सिर्फ और सिर्फ होता तो वो हो जाता आपका सेक्शन नंबर 11, ठीक है। सेक्शन नंबर 11 में यहां पर बोला गया है सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी के बारे में, लेकिन सेक्शन नंबर 12 में बोला गया है functions of central advisory committee. सिर्फ एक वर्ड की वजह से यहां पर सेक्शन में तब्दीली हो गई, ठीक है। आगे देखो साइंटिफिक कमेटी की अगर हम बात करें किस सेक्शन में पर्टिकुलरली मेंशन किया गया है, तो साइंटिफिक कमेटी को मेंशन किया गया है सेक्शन नंबर 14 में। इसके अलावा officers and other employees of food authority की अगर हम बात करें तो इसको मेंशन किया जाता है सेक्शन नंबर 9 में, ठीक है। इसके अलावा देखो यहां पर लास्ट ऑप्शन जो है, जो कि है general principles to be followed in the administration of act, इसको यहां पर मेंशन किया गया है सेक्शन नंबर 18 में। क्लियर है? तो यहां पर आपने सारे सेक्शंस देख लिया कि किनमें किनमें किसको रिप्रेजेंट किया जाता है, कौन सी चीजों को एक्सप्लेन किया जाता है। पर्टिकुलरली यहां पर फंक्शंस की अगर हम बात करें सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी की, तो इसको यहां पर मेंशन किया गया है सेक्शन नंबर 12 में। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि for fortification of wheat flour, wheat flour यानी आटे को फोर्टिफाई करने के लिए कौन से न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है vitamin A and vitamin D, option number B कह रहा है iron, folic acid and vitamin B twelve, option number C कह रहा है folic acid, vitamin B twelve and vitamin D, option D कह रहा है vitamin A, iron and vitamin C. तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is iron, folic acid and vitamin B twelve. देखो आयरन एक टाइप का क्या है, माइक्रो मिनरल है, ठीक है। फोलिक एसिड की अगर हम बात करें तो ये होता है विटामिन बी नाइन और विटामिन बी ट्वेल्व आपको पता ही होगा कि कोबालामिन होता है, ठीक है। इन्हीं तीनों से फोर्टिफाई किया जाता है व्हीट फ्लावर को। क्लियर हुआ ये? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 25। यहां पर पूछ रहा है आपसे कि among the following which industrial enzyme is not derived from animals. इनमें से कौन सा ऐसा इंडस्ट्रियल एंजाइम है जो कि एनिमल से डिराइव नहीं किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है ट्रिप्सिन, ऑप्शन नंबर बी है अमाइलेज, ऑप्शन नंबर सी है लाइपोक्सीजनेजेस, ऑप्शन नंबर डी है काइमोसिन। तो देखो ट्रिप्सिन ऑब्टेन किया जा सकता है एनिमल से और ये किया जाता भी है। अमाइलेज की अगर हम बात करें तो ये भी ऑब्टेन किया जाता है एनिमल से। काइमोसिन की अगर हम बात करें तो ये भी ऑब्टेन किया जाता है एनिमल से, ठीक है। तो यहां पर तीन ऐसे एंजाइम्स हो गए जो कि एनिमल से ऑब्टेन किए जा सकते हैं। बच कौन सा रहा है? लाइपोक्सीजनेजेस बच रहा है। इसको जनरली ऑब्टेन किया जाता है प्लांट से या फिर कुछ माइक्रोब्स होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया या फंजाई से। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C will be the right answer, that is lipoxygenases. इसको हम एनिमल से ऑब्टेन नहीं करते हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो आपसे पूछ रहा है कि एफएसएसएआई लाइसेंस और registration is not required for, कौन सी ऐसी चीज है जिसके लिए एफएसएसएआई का लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ती है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि फार्मेसीज सेलिंग हेल्थ सप्लीमेंट्स, ऐसी फार्मेसी जहां पर हेल्थ सप्लीमेंट को बेचा जाता है तो उसके लिए एफएसएसएआई लाइसेंस की जरूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है। सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि medical store selling nutraceutical products, किसी भी मेडिकल स्टोर में न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट को बेचा जा रहा है तो उसके लिए जरूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है यूनिट्स सेलिंग पैकेजिंग मटेरियल, कहीं पर भी अगर पैकेजिंग मटेरियल को बना करके बेचा जा रहा है तो उन यूनिट्स की पर्टिकुलरली बात की जा रही है कि यहां पर जरूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है। लास्ट ऑप्शन कह रहा है कि पर्ल्स या ग्रेन मिलिंग यूनिट्स, मतलब ऐसी यूनिट्स जहां पर पर्ल्स या ग्रेन की मिलिंग करी जाती है। तो अगर हम इन पर्टिकुलर ऑप्शंस की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is units selling packaging material. ठीक है, ऐसी यूनिट्स जो कि पैकेजिंग मटेरियल्स को बेचती हैं उनके लिए एफएसएसएआई के लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहां पर किसी भी टाइप का मैंडेटरी नहीं है कि आपको फूड प्रोडक्ट को ही पैकेज, पैक करना है या नहीं करना है। पर्टिकुलरली हेल्थ सप्लीमेंट की अगर हम बात करें तो ये भी आता है फूड के अंदर ही, न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट भी फूड के अंदर ही आते हैं, और पल्स या ग्रेन की मिलिंग यूनिट्स जो होती हैं वो भी किसको प्रोसेस करने का काम कर रही हैं, फूड को ही प्रोसेस करने का काम कर रही हैं। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाता है, option number C will be the right answer. Clear है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है the maximum fortification of iodine in table salt as per FSS act 2006 is. अगर आपको फोर्टिफाई करना है टेबल सॉल्ट को, किससे करना है, आयोडीन से आपको फोर्टिफाई करना है, तो यहां पर कितना अमाउंट आप आयोडीन का ऐड करोगे कॉमन सॉल्ट या टेबल सॉल्ट में। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 10 ppm, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 15 ppm, ऑप्शन नंबर सी है 20 ppm और ऑप्शन नंबर डी है 30 ppm। तो देखो यहां पर हम बता दें कि आयोडीन को अगर आपको ऐड करना है, फोर्टिफाई करना है किसमें, टेबल सॉल्ट में, तो इसका जो यहां पर लिमिट होता है वो होता है 15 टू 30 ppm। इससे हमें क्या पता चलता है कि मिनिमम आपको 15 पार्ट्स पर मिलियन ऐड करना होगा और मैक्सिमम आप कितना ऐड कर सकते हो, 30 पार्ट्स पर मिलियन ऑफ किसका, आयोडीन का। ठीक है, तो जितने भी मार्केट में आयोडीन से फोर्टिफाइड सॉल्ट आते हैं उनमें मिनिमम 15 ppm होगा आयोडीन और मैक्सिमम टू मैक्सिमम 30 ppm होगा, इससे ज्यादा नहीं रख सकते हो और ना ही 15 से कम रख सकते हो। मिनिमम होता तो 15 आंसर होता, मैक्सिमम है तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, that is 30 ppm। Clear है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है processing of high pH food is done at. High pH वाले फूड की प्रोसेसिंग हम किस पे करते हैं, मतलब किस टेम्परेचर पर करते हैं बेसिकली। ऑप्शन ए कह रहा है कि रिटॉर्टिंग टेम्परेचर पर करते हैं, ऑप्शन बी कह रहा है by super heated steam, option number C कह रहा है बॉइलिंग टेम्परेचर और ऑप्शन डी कह रहा है पास्चराइजेशन टेम्परेचर। तो देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is retorting temperature. इसका जो टेम्परेचर होता है वो होता है 110 टू 135 डिग्री सेल्सियस। इतने टेम्परेचर रेंज पर आप हाई पीएच वाले फूड को क्या करते हो, प्रोसेस करने का काम करते हो। क्लियर हुआ ये चीज? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन देखिए आपसे कह रहा है कि the index enzyme in the case of blanching of vegetable is. जब आप ब्लांचिंग करते हो वेजिटेबल की तो कौन सा इंडेक्स एंजाइम होता है? इंडेक्स एंजाइम क्या होते हैं बेसिकली? देखो ये ऐसे एंजाइम्स होते हैं जिनकी एब्सेंस होनी जरूरी है अगर आपने पर्टिकुलरली अच्छे से ब्लांचिंग कराई है तो। तो देखो यहां पर कौन-कौन से एंजाइम्स आपके ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर ए है पॉलीफिनोलेज, ऑप्शन नंबर बी है पेरोक्सीडेज, ऑप्शन नंबर सी है कैटलेज और ऑप्शन नंबर डी है क्लोरोफिलेज। तो देखो जिस एंजाइम का जो सहनशीलता है, मतलब जो भी एंजाइम है जो ज्यादा से ज्यादा टॉलरेट कर सकता है टेम्परेचर को, सबसे ज्यादा जिसकी टॉलरेंस होगी उसी एंजाइम को यहां पर इंडिकेटर माना जाता है किसका? ब्लांचिंग का। ब्लांचिंग हम क्या करते हैं, कैसे करते हैं? हाई टेम्परेचर पर हम उसको कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए या तो सोक करते हैं या तो स्टीम के थ्रू ब्लांच करते हैं किसी भी पर्टिकुलर वेजिटेबल को। तो यहां पर दो ऐसे एंजाइम होते हैं जो कि हाई टेम्परेचर रेंज पर भी सर्वाइव कर सकते हैं। ये दोनों एंजाइम अगर प्रेजेंट हैं तो इससे हमें ये पता चलेगा कि इसका जो ब्लांचिंग है वो अच्छे से नहीं ही हुआ है, ठीक है। तो यहां पर कौन-कौन से एंजाइम होते हैं? पहला एंजाइम तो होता है पेरोक्सीडेज और दूसरा एंजाइम होता है आपका कैटलेज। तो यहां पर तो दो-दो ऑप्शंस करेक्ट हो गए। तो इसी वजह से दो ऑप्शंस के करेक्ट होने की वजह से इस क्वेश्चंस को, इस क्वेश्चन को क्या माना, इसको बोनस माना गया। तो TRIPURA FSO में इस क्वेश्चन को बोनस माना गया। जो भी स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए थे उनको भी मार्क्स मिले, जो इसको अटेम्प्ट नहीं किए थे उनको भी मार्क्स दिए गए थे। तो ये एकमात्र ऐसा क्वेश्चन था पार्ट बी में जो कि बोनस कंसीडर किया गया था। आइए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, the vitamins which are lost most readily during cooking are. कौन से ऐसे विटामिन्स हैं जिनकी जब आप फूड में कुकिंग करते हो तो जिनका लॉस सबसे ज्यादा देखने को मिलता है आपको, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है vitamin E and niacin, option B कह रहा है vitamin C and thiamine, option number C कह रहा है vitamin D and vitamin E, option number D कह रहा है राइबोफ्लेविन एंड विटामिन सी। तो देखो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा option number B, that is vitamin C and thiamine. देखो जितने भी विटामिन होते हैं उनमें से सबसे अनस्टेबल विटामिन जो होता है वो होता है विटामिन सी। और अगर हम बात करें अदर विटामिन की जो कि अनस्टेबल होते हैं तो उनमें आता है आपका बी कॉम्प्लेक्स के विटामिन। पर्टिकुलरली उनमें भी अगर हम बात करें कि सबसे अनस्टेबल कौन होता है, अगर आप हाई हीट ट्रीटमेंट करोगे तो कुकिंग में आप क्या कर रहे हो, हाई टेम्परेचर प्रोवाइड करा रहे हो, तो यहां पर जो थायामिन होता है जिसको हम विटामिन बी वन बोलते हैं, ये बहुत ही अनस्टेबल होता है अगर आप हीट प्रोवाइड कर रहे हो तो। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, विटामिन सी एंड थायामिन। दूसरी चीज, एक चीज ध्यान देनी है कि जब आप कुकिंग करते हो तो जितने भी फैट सॉल्युबल विटामिन हैं इनका लॉस बहुत ही कम देखने को मिलेगा। वाटर सॉल्युबल विटामिन सबसे ज्यादा लॉस होते हैं। तो वाटर सॉल्युबल विटामिन की कैटेगरी में सिर्फ और सिर्फ बी और डी ऑप्शन नंबर करेक्ट थे। इनमें से भी पर्टिकुलरली अगर हम बात करें कि सबसे ज्यादा कौन से लॉस होते हैं तो option number B will be the right answer. Clear है?
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि which among the following is not a dietary fibre, इनमें से कौन सा डाइटरी फाइबर नहीं है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है एरेबिनोजाइलन, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है पेक्टिन, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है इन्यूलिन, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है नन ऑफ दीज। तो देखो यहां पर ऑप्शन नंबर ए एरेबिनोजाइलन की अगर हम बात करें तो ये होता है एक टाइप का insoluble dietary fibre. Insoluble dietary fibre का मतलब क्या है कि ये सॉल्युबलाइज नहीं होता है वाटर में। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है पेक्टिन, तो ये कैसा होता है, सॉल्युबल डाइटरी फाइबर होता है, ठीक है, और इसको एज अ थिकनिंग एजेंट भी यूज किया जाता है बहुत सारे टाइप के फूड प्रोडक्ट्स में। क्लियर है। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है इन्यूलिन, तो ये भी कैसा होता है, एक टाइप का सॉल्युबल डाइटरी फाइबर होता है, ठीक है। तो यहां पर तो सबके सब डाइटरी फाइबर निकल गए, इस वजह से इसका राइट आंसर क्या होगा, नन ऑफ द अबव। तो option number D will be the right answer. Clear है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि which of the following essential fatty acid is required for infants. जो इन्फेंट्स होते हैं यानी न्यूली बॉर्न बेबीज होते हैं, उनमें कौन सा एसेंशियल फैटी एसिड जरूरी होता है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है linolenic acid, option number B कह रहा है palmitic acid, option number C है omega nine fatty acids, option number D है प्रोपियोनिक एसिड। तो देखो ओमेगा सिक्स फैटी एसिड जो होते हैं वो बहुत ही एसेंशियल होते हैं किसके लिए, जो आपके इन्फेंट्स होते हैं उनके लिए, ठीक है। तो ओमेगा सिक्स की कैटेगरी में यहां पर कौन आएगा, linolenic acid omega six fatty acid की कैटेगरी में आएगा। ये जरूरी होता है proper mental development of the infant के लिए, ठीक है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A will be the right answer, that is linolenic acid. और ये कैसा फैटी एसिड होता है, ये होता है ओमेगा सिक्स फैटी एसिड। क्लियर है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो यहां पर आपसे बोल रहा है कि a patient consumes 100 ml of soup. एक पेशेंट 100 ml ऑफ सूप को कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, कंटेनिंग 20 ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। इस सूप में 20 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, 5 ग्राम ऑफ प्रोटीन है, इसके साथ साथ 2 ग्राम ऑफ फैट भी है। इसके अलावा देखो यहां पर 75 ml वाटर है, ठीक है। अब यहां आपसे पूछ रहा है कि what will be the calorific value of the soup, पूरे के पूरे सूप की कैलोरिफिक वैल्यू क्या है। कैलोरिफिक वैल्यू ऑफ सूप पर आने से पहले एक बार हम ये जान लेते हैं कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट की कैलोरिफिक वैल्यू कितनी होती है। कार्बोहाइड्रेट के केस की अगर हम बात करें तो इसकी कैलोरिफिक वैल्यू होती है 4 किलो कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, ये होता है 4 किलो कैलोरी पर ग्राम। एक ग्राम अगर आप कार्बोहाइड्रेट को कंज्यूम करोगे तो 4 किलो कैलोरी मिलेगी। ऐसे ही प्रोटीन के केस में भी कितना होता है, 4 किलो कैलोरी पर ग्राम, सेम ही होता है, ठीक है। फैट के केस की अगर हम बात करें यहां पर तो ये होता है 9 किलो कैलोरी पर ग्राम, ठीक है। अब कैलकुलेट कर लेते हैं, इजी कैलकुलेशन है। 20 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, एक ग्राम की 4 किलो कैलोरी होती है तो 20 ग्राम का कितना हो जाएगा, 20 इंटू फोर, ठीक है, 20 इंटू फोर कितना हो गया, 80। प्रोटीन की अगर हम बात करें तो 5 ग्राम ऑफ प्रोटीन है, 5 इंटू फोर कर देंगे, 5 इंटू फोर कितना हो जाएगा, 5 इंटू फोर ये हो गया आपका 20। फैट की अगर हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ 2 ग्राम फैट है, तो 2 इंटू कितना हो जाएगा, 9, 2 इंटू नाइन कितना हो जाएगा, 18। तीनों को समअप कर देते हैं।
80 प्लस 20 प्लस 18 कितना हो गया? 118। ठीक है, बहुत ही इजी सा कैलकुलेशन था। अगर आपको calorific value of carbohydrate, fat and protein पता है तो बहुत ही आसानी से आप इसका आंसर कर दोगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, that is 118 kilo calorie will be the right answer. Clear है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछ रहा है कि a widely used method to evaluate effectiveness of disinfectants is determined there is by determining there. मतलब अगर आपको इवेल्युएट करना है यानी मूल्यांकन करना है किसी भी डिसइंफेक्टेंट का। डिसइंफेक्टेंट्स क्या होते हैं? देखो डिसइंफेक्टेंट्स ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि यूज में लाए जाते हैं किसी भी इंडस्ट्री में। जो फ्लावर वगैरह होते हैं, जो फ्लोर होता है उस पर जो वाइपिंग की जाती है, मतलब जो उस पर पोछा लगाया जाता है, उनमें डिसइंफेक्टेंट को यूज में लाया जाता है। किस लिए यूज में लाया जाता है? ताकि यहां पर किसी भी टाइप का माइक्रोबियल कंटामिनेशन ना हो पाए। ठीक है, तो जो डिसइंफेक्टेंट होते हैं उनका इफेक्टिवनेस कितना है उसको नापने के लिए यहां पर किसका इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है फिनॉल कॉफिशिएंट का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है अल्कोहल कॉफिशिएंट का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है हैलोजन कॉफिशिएंट और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है हैवी मेटल कॉफिशिएंट। तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A that is phenol coefficient will be the right answer. Clear है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि botulism a food borne illness is an example of. जो बॉट्यूलिज्म हो जाता है, जो कि एक टाइप का फूड बॉर्न इलनेस है, ये किसका एग्जाम्पल है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि फूड इंटॉक्सिकेशन का एग्जाम्पल है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है फूड इन्फेक्शन का एग्जाम्पल है। ऑप्शन नंबर कह रहा सी कह रहा है फूड एलर्जी का एग्जाम्पल है और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है नन ऑफ दीज। ठीक है, तो देखो यहां पर अगर हम बात करें बॉट्यूलिज्म की तो इसका जो कॉजेटिव एजेंट होता है वो कौन होता है? ये होता है क्लॉस्ट्रीडियम, क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम। ठीक है, क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम क्या है? एक टाइप का बैक्टीरिया होता है। ठीक है, क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम एक टाइप का बैक्टीरिया होता है। अगर ये प्रेजेंट होता है किसी भी टाइप के फूड प्रोडक्ट में तो ये बॉट्यूलिनम नाम के जो टॉक्सिन होते हैं उनको रिलीज कराता है आपके गट में जाने के बाद। ठीक है, तो जो आपके जीआई ट्रैक्ट में जाएगा तो ये टॉक्सिन को रिलीज कराएगा, जिसकी वजह से वेरियस काइंड ऑफ टॉक्सिसिटी होती है। उस टॉक्सिसिटी का सिम्टम इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि उसमें पैरालिसिस के भी चांसेस होते हैं। ठीक है, और आपको एक बात यहां पर और गौर करनी चाहिए कि जो आपका क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम है एक टाइप का इंडिकेटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होता है। किसके केस में? प्रॉपर कैनिंग हुई है कि नहीं किसी भी फूड प्रोडक्ट की, उसके केस में। तो इम्प्रॉपर कैनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल यहां पर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वो भी कौन सा होता है? क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम होता है। तो यहां पर इसकी बात की जा रही है कि क्या ये इंटॉक्सिकेशन कॉज करता है, इन्फेक्शन कॉज करता है या एलर्जी कॉज करता है या फिर कुछ नहीं कॉज करता। तो देखो जैसे हमने बताया कि ये एक टाइप का टॉक्सिन होता है तो ये कॉज करेगा फूड इंटॉक्सिकेशन। क्लियर हुआ? अगर हम बात करें फूड इन्फेक्शन की तो फूड इन्फेक्शन में आप वेरियस काइंड ऑफ माइक्रोब्स को देखते हो, जैसे कि ई कोलाई है, सैल्मोनेला है, ये सब फूड इन्फेक्शन कॉज कराने का काम करते हैं।
फूड एलर्जी की अगर हम बात करें तो वेरियस काइंड ऑफ एलर्जेंस होते हैं। मोस्टली ये क्या होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं जो कि फूड एलर्जी कॉज कराने का काम करते हैं। जैसे कि आपने पढ़ा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनमें मिल्क एलर्जी होती है, तो मिल्क का जो प्रोटीन है उसकी वजह से उनमें एलर्जी होती है। ऐसे ही बहुत सारे लोग होते हैं जिनमें सीरियल से एलर्जी होती है, तो यहाँ पर पर्टिकुलर फूड की वजह से पर्टिकुलर ह्यूमन बीइंग में एलर्जी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A that is food intoxication will be the right answer. आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि the factor commonly used for nitrogen to protein conversion. Nitrogen को प्रोटीन में कन्वर्ट करने के लिए कौन से फैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है? देखो एक मेथड होता है जिसको हम बोलते हैं जेल्डाल मेथड। जेल्डाल मेथड में बेसिकली आप जब कैलकुलेट करते हो तो total nitrogen content of the food product आप कैलकुलेट कर लेते हो, लेकिन उस नाइट्रोजन कंटेंट से आपको पता कैसे चलेगा कि कितना अमाउंट ऑफ प्रोटीन आपके फूड सैंपल में प्रेजेंट है। तो यहां पर एक फैक्टर आपके सामने आता है। ये फैक्टर ऐसा फैक्टर होता है जिससे अगर आपने मल्टीप्लाई कर दिया अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन को तो अमाउंट ऑफ प्रोटीन आप निकाल सकते हो। तो यहां पर अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन इनटू 6.25 अगर आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो जितना भी वैल्यू आएगी वही होती है अमाउंट ऑफ प्रोटीन। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B that is 6.25 will be the right answer. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड छोटे मोटे न्यूमेरिकल्स भी पूछ लिए जाते हैं और ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा रिपीटेडली अलग अलग एफएसओ एग्जाम में पूछा गया है। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछ रहा है कि which of the following test is used for fat estimation. किसी भी फूड सैंपल में फैट है या नहीं है उसको एस्टिमेट करने के लिए कौन से मेथड का इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है iodine solution test, option number B कह रहा है Benedict test, option number C कह रहा है biuret test, option number D कह रहा है इथेनॉल इमल्शन टेस्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D that is ethanol emulsion test. Suppose that आपने इस टेस्ट के बारे में बिल्कुल नहीं पढ़ा है, फिर भी आप एलिमिनेशन मेथड से इस क्वेश्चन को कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है आयोडीन सॉल्यूशन टेस्ट। तो भैया आप बचपन से पढ़ते आए हो कि स्टार्च के लिए आयोडीन सॉल्यूशन टेस्ट आप यूज में लाते हो। किसी भी फूड सैंपल में स्टार्च प्रेजेंट है या नहीं उसके लिए आप आयोडीन का सैंपल डाल करके टेस्ट करते हो। अगर ब्लूइश कलर का अपीयरेंस आ गया तो इसका मतलब है कि वहां पर स्टार्च प्रेजेंट है। बेनेडिक्ट टेस्ट की अगर हम बात करें तो यहां पर जितने भी आपके जितने भी आपके रिड्यूसिंग शुगर्स होती हैं, रिड्यूसिंग शुगर्स होती हैं उनकी टेस्टिंग के लिए आप क्या करते हो, बेनेडिक्ट टेस्ट का इस्तेमाल करते हो। ठीक है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा, बहुत ही कॉमन टेस्ट है। आगे यहाँ पर बायूरेट टेस्ट की बात किया जा रहा है तो बहुत ही फेमस टेस्ट है प्रोटीन के लिए। ठीक है, तो तीन तो आपके यहाँ पर एलिमिनेट हो गए ना, चौथा कौन सा बच रहा है, इथेनॉल इमल्शन टेस्ट बच रहा है, तो ऑब्वियसली यही आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो गया, option number D will be the right answer. आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि dash is used as preservative in meat products. Meat product में एज अ प्रिजर्वेटिव हम किसका इस्तेमाल करते हैं? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है sodium benzoate, option number B कह रहा है potassium metabisulphite that is KMS, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है sorbic acid, option number D कह रहा है सोडियम नाइट्राइट। तो देखो यहाँ पर जो नाइट्रेट और नाइट्राइट कंटेनिंग आपके प्रिजर्वेटिव्स होते हैं उनका इस्तेमाल हम करते हैं किसी भी मीट वाले फूड प्रोडक्ट को प्रिजर्व करने में। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, that is sodium nitrite. ठीक है, बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है, ये भी कई बार रिपीटेडली पूछा गया है। क्लियर? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछ रहा है कि HACCP, a management system in which food safety is addressed, is based on dash number of principles. HACCP, HACCP के बारे में अगर हम बात करें तो हैसेप का फुल फॉर्म होता है hazard analysis and critical control point. यहां पर बोल रहा है कि हैसेप में प्रिंसिपल्स कितने होते हैं, तो आपके सामने ऑप्शन से ऑप्शन नंबर ए है फाइव, ऑप्शन नंबर बी है सिक्स, ऑप्शन नंबर सी है सेवन, ऑप्शन नंबर डी है एट। तो यहां पर होते हैं सेवन प्रिंसिपल्स। बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है। प्रिंसिपल्स कौन कौन से होते हैं, तो सबसे पहला प्रिंसिपल आपका होता है कंडक्ट हैजार्ड एनालिसिस, दूसरा होता है डिटरमाइन क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट, तीसरा होता है एस्टेब्लिश क्रिटिकल लिमिट्स, चौथा होता है एस्टेब्लिश मॉनिटरिंग प्रोसीजर, पांचवा होता है एस्टेब्लिश करेक्टिव एक्शंस, छठा होता है वेरिफिकेशन और सातवां होता है डॉक्यूमेंटेशन एंड रिकॉर्ड कीपिंग। तो टोटल सेवन प्रिंसिपल्स होते हैं। यहां पर आपसे टोटल नंबर ऑफ प्रिंसिपल की बात करेगा तो option number C will be the right answer. आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि which agency provides advice and support on levels of radionuclide contamination and in foods and on food irradiation. ठीक है, देखो किसी भी टाइप का रेडियो न्यूक्लाइड कंटामिनेशन अगर फूड में हुआ है या फिर अगर आप फूड इरेडिएशन कर रहे हो तो उसकी लिमिट्स जो होती हैं उसके बारे में कौन सी एजेंसी है जो कि एडवाइस प्रोवाइड कराती है या सपोर्ट प्रोवाइड कराती है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है I A E A, option number B कह रहा है O I E, option number C कह रहा है I S O, option number D कह रहा है एफ ए ओ। ठीक है, तो देखिए यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is I A E A. I A E A क्या होता है, ये होता है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। बहुत ही इजी सा है। ठीक है, तो जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है यही यहां पर प्रोवाइड कराती है एडवाइस और सपोर्ट, किससे रिलेटेड, रेडियो न्यूक्लाइड कंटामिनेशन अगर फूड में हुआ है उससे रिलेटेड, या फिर फूड इरेडिएशन आपने जो भी किया है तो उसका पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ डोज वगैरह कितना होना चाहिए उसके लिए। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि which of the following is the maximum allowable dose for irradiation for inhibition of the sprouting in white potatoes. White potatoes की अगर हम बात करें तो उसमें जो स्प्राउटिंग होती है, अगर आप चाहते हो कि पोटैटोज में स्प्राउटिंग ना हो और आप लंबे टर्म के लिए उसको स्टोर करके रख सको, तो उसके लिए आप कितना अमाउंट ऑफ डोज प्रोवाइड कराते हो इरेडिएशन का। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है zero point zero one K G Y, option number B कह रहा है zero point one five K G Y, option number C कह रहा है वन के जी वाई और ऑप्शन डी कह रहा है कि फिफ्टीन के जी वाई। तो देखो के जी वाई यहां पर क्या होती है, होती है किलो ग्रे, एक टाइप की यूनिट है किसकी, अमाउंट ऑफ डोज की। ठीक है, जो कि आप इरेडिएशन में प्रोवाइड कराते हो। तो यहाँ पर अगर आपको स्प्राउट इनहिबिशन कराना है तो उसके लिए बहुत ही लो अमाउंट ऑफ डोज की जरूरत पड़ती है। पर्टिकुलरली व्हाइट पोटैटोज की अगर हम बात करें तो इसमें चाहिए होगा आपको 0.15 किलो ग्रे तक का डोजेस। इससे ज्यादा की आपको जरूरत ही नहीं है, आप आसानी से स्प्राउट को इनहिबिट करा सकते हो। बाकी के भी बहुत सारे ऐसे ट्यूबर्स होते हैं जहाँ पर आप स्प्राउट को इनहिबिट कराते हो, तो 0.03 से लेकर के 0.15 केजीवाई तक की जो डोजेस होती है, इतना अगर आप प्रोवाइड कराते हो तो किसी भी टाइप के ट्यूबर वाले फ्रूट में या वेजिटेबल में आप स्प्राउटिंग को इनहिबिट करा सकते हो। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि dash is a beverage containing 10% of fruit part and 10% of total soluble solid. कौन सा ऐसा बीवरेज है जहाँ पर 10% फ्रूट पार्ट होता है, या तो वो पल्प होगा या तो वो जूस होगा, और 10% टीएसएस होता है, that is total soluble solid. TSS क्या बताता है? अमाउंट ऑफ शुगर का कंसंट्रेशन, कितना उसमें शुगर का कंसंट्रेशन एडेड है। ठीक है, तो कौन सा ऐसा यहाँ पर बीवरेज है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है ready to serve drink, that is RTS. Option number B कह रहा है नेक्टर, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कॉर्डियल और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है स्क्वैश। तो देखो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is ready to serve drink. Ready to serve drink आप लोगों ने daily to day daily life में जरूर कभी ना कभी कंज्यूम किया होगा। मार्केट में अगर हम बात बताएँ तो यहाँ पर जो फ्रूटी या जो माजा के नाम से जो different kind of tetra packs आपको देखने को मिलते हैं, ये होते हैं रेडी टू सर्व ड्रिंक्स। ठीक है, तो इनकी पर्टिकुलरली अगर हम बात करें कि इसमें कितना अमाउंट ऑफ फ्रूट होता है, तो देखो बहुत ही कम फ्रूट होता है, केवल 10%। हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं? टेट्रा पैक की बात कर रहे हैं। ठीक है, शुगर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 10% total amount of soluble solid होता है। बाकी क्या होगा? बाकी टोटली यहाँ पर मैक्सिमम कंटेंट होता है आपका वाटर का, along with some content of pectin as well as preservative as well as colouring agents. ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि according to the food safety and standards act 2006, unlicensed sale of food shall be punishable with dash. अगर आपने किसी भी टाइप का अनलाइसेंसेबल फूड प्रोडक्ट का सेल किया है, मतलब आप किसी भी टाइप के फूड को प्रिपेयर कर रहे हो, प्रोसेस कर रहे हो और बेच रहे हो, लेकिन आपने लाइसेंस नहीं लिया है, तो इसके एवज में आपको कितना फाइन देना पड़ सकता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि इंप्रिजनमेंट हो सकती है 2 साल की और फाइन आपको देना पड़ सकता है 5 लाख रुपीस तक का। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि इंप्रिजनमेंट हो सकती है 6 मंथ्स की और फाइन देना पड़ सकता है रुपीज 2 लैक्स का। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कि इंप्रिजनमेंट हो सकती है अप टू 6 मंथ की और फाइन देना पड़ सकता है 5 लैक्स का। ऑप्शन नंबर डी कह रहा है इंप्रिजनमेंट हो सकती है 1 ईयर की और फाइन देना पड़ सकता है 2 लाख का। ठीक है, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मतलब हो सकता है कि आपको इंप्रिजनमेंट हो जाए, मतलब जेल हो जाए, कितने दिनों की, 6 मंथ्स की जेल भी हो सकती है और इसके साथ फाइन भी हो सकता है rupees 5 lakh, up to rupees 5 lakh आपको फाइन पे करना पड़ सकता है। क्लियर?
आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि monosodium glutamate is used as. Monosodium glutamate को हम किस तरीके से यूज करते हैं, किस पर्पज से बेसिकली यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है आर्टिफिशियल स्वीटनर के रूप में यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि as a flavour enhancer use करते हैं। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है एंटी केकिंग एजेंट के रूप में यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर डी कह रहा है क्लीनिंग एजेंट के रूप में यूज करते हैं। तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is flavour enhancer. MSG that is monosodium glutamate, ये यूज होता है किसी भी सॉल्टेड फूड में एज अ फ्लेवर एनहांसर, ठीक है। इसी को हम मार्केट में अजीनोमोटो, अजीनोमोटो के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, एक ब्रांड नेम है, ठीक है। और अभी हाल ही में आपको पता होगा कि मैगी में रिकॉल प्रोसीजर किया गया था क्योंकि इसमें एमएसजी का कंटेंट ज्यादा पाया गया था अलोंग विद द लिड, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, that is flavour enhancer. बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और बहुत बार ये फूड सेफ्टी से रिलेटेड एग्जाम्स में पूछा गया है आपसे। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि as per standards for fortification of food, iron fortified atta with ferrous citrate और फेरस लैक्टेट और फेरस सल्फेट और फेरस फ्रक्टेट और ferrous bisglycinate has following level of fortification per KG. मतलब इन सारे कंपाउंड्स की अगर हम बात करें तो कितने लेवल तक इसको ऐड किया जाता है किसी भी आयरन फोर्टिफाइड आटा में। आयरन फोर्टिफाइड आटा है तो जाहिर सी बात है फेरस का ही कोई सॉल्ट ऐड किया जाएगा, तो इसमें से जितने भी सॉल्ट आपके सामने दिखाए जा रहे हैं सबके सब फेरस सॉल्ट हैं, ठीक है। अब इसके लेवल की यहां पर बात की जा रही है कि क्या लेवल होना चाहिए। पहला ऑप्शन कह रहा है कि 28 mg to 47 and 47.5 mg, दूसरा ऑप्शन कह रहा है 10 mg to 30.5 mg, third option कह रहा है 65 mg to 100 mg और फोर्थ ऑप्शन कह रहा है 110.5 mg to 140.5 mg। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is 28 mg to 47.5 mg। थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन है बट ऐसे क्वेश्चंस जनरली एग्जाम में डाल दिए जाते हैं ताकि आपके सारे आंसर सही ना हो जाएं। फिर भी अगर आपने फोर्टिफिकेशन वाला रेगुलेशन अच्छे से पढ़ा है तो मोस्टली चांस है कि आप ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है FSSAI has fixed a limit for total polar compounds TPC, ठीक है, at dash percent beyond which the vegetable oil shall not be used for cooking oil. यहां पर बोल रहा है कि टीपीसी कंपाउंड कितने परसेंट तक लिमिट किया हुआ है एफएसएसएआई ने, जिसके बाहर अगर आप टीपीसी किसी भी वेजिटेबल ऑयल में रखते हो तो उसको यहां पर कुकिंग ऑयल के रूप में इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है टेन, टेन क्या है ये, टेन परसेंट है टीपीसी का। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है ट्वेंटी परसेंट, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है फिफ्टीन परसेंट और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, that is twenty five percent. But देखो यहां पर कुछ चीजें समझनी पड़ेगी। अगर हम बात करें टोटल पोलर कंपोनेंट या total polar compound in fresh oil, fresh oil में अगर हम बात करें कि कितना मैक्सिमम होना चाहिए टोटल पोलर कंपोनेंट या टोटल पोलर कंपाउंड, तो ये होना चाहिए फिफ्टीन परसेंट।
लेकिन रीपर्पज्ड यूज्ड कुकिंग ऑयल, जिसको आप क्या बोलते हो, रूको बोलते हो, रूको की अगर हम पर्टिकुलरली बात करें कि अगर आप किसी भी ऑयल को दो बार यूज करना चाहते हो या मल्टीपल टाइम्स यूज करना चाहते हो तो टीपीसी कितना होना चाहिए? यहां पर TPC should not be more than 25। अब हमको कहीं पर यह तो बोला नहीं है कि फ्रेश ऑयल होना चाहिए या फिर रीपर्पज यूज्ड कुकिंग ऑयल होना चाहिए, तो हम मैक्सिमम लिमिट वाले के साथ जाएंगे। मैक्सिमम लिमिट की अगर हम पर्टिकुलरली बात करें तो 25 होता है, तो इसलिए यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, 25% ऑफ टीपीसी। ठीक है, क्लियर है? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि dash proposes maximum residues limit MRLs for individual pesticide in और ऑन स्पेसिफिक कमोडिटीज। देखो, किसी भी पेस्टिसाइड का मैक्सिमम कितना रेसिजुअल लिमिट होना चाहिए, मतलब उससे ज्यादा अगर किसी भी चीज में, किसी भी फूड प्रोडक्ट में प्रेजेंट है ये पेस्टिसाइड, तो उस फूड प्रोडक्ट को कंज्यूम आप नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो यहां पर पूछ रहा है कि ये जो मैक्सिमम रेसिजुअल लिमिट है इसको तय कौन करता है। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन ए आपसे कह रहा है जेएमपीआर, ऑप्शन बी है जेईएफआरए, ऑप्शन सी है जेईएफए और ऑप्शन डी है जेईएमआरए। यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is JMPR. इसका फुल फॉर्म होता है joint meeting on pesticide residue. तो ध्यान देना यहां पर एमआरएल्स की अगर हम बात करें पेस्टिसाइड में, देखो यहां पर पेस्टिसाइड लिखा भी हुआ है ना, पेस्टिसाइड्स की पर्टिकुलरली बात की जा रही है, इस वजह से यहां पर joint meeting on pesticide residues यहां पर तय करता है कि किसी भी पेस्टिसाइड का क्या रेसिड्यू प्रेजेंट होना चाहिए। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि the yellow book of FSSAI is aimed at. Yellow book जो एफएसएसएआई रिलीज की है उसका एम क्या है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है ensuring safe and nutritious food at work place. Option number B कह रहा है standards and practices for restaurants. Option number C कह रहा है inoculating wholesome foods for habit at a young age. Option number D कह रहा है tips for food safety for Indian household. ठीक है, तो यहां पर आपसे बात किया है कि येलो बुक का एम क्या होता है। तो येलो बुक का एम होता है यहां पर inculcating wholesome food habits at young age, मतलब जब बच्चे यंग एज में रहते हैं, सेवन इयर्स एट इयर्स के अप्रॉक्स जब उनकी एज होती है, तब उनको यहां पर पूरे के पूरे फूड हैबिट्स लाए जाएं, मतलब उनको सारे फूड्स खिलाए जाएं, अच्छी फूड हैबिट्स उनके अंदर डाली जाएं। इसके लिए येलो बुक को रिलीज किया था एफएसएसएआई ने। बात करें अगर हम ensuring safe and nutritious food at work place की, कि इसके लिए कौन सी पर्टिकुलर बुक को रिलीज किया गया, तो वर्क प्लेस के लिए यहां पर रिलीज किया जाता है ऑरेंज बुक को। ठीक है, और यह भी कौन रिलीज करती है, एफएसएसएआई। ठीक है, ऑरेंज बुक को रिलीज किया जाता है कि वर्क प्लेस पे, यानी अगर आप ऑफिस जाते हो या अगर आप कॉलेज जाते हो तो वहां पर आपका फूड कैसा होना चाहिए। अगर हम बात करें tips for food safety for Indian household, मतलब किचन के लेवल पर, इंडियन हाउस होल्ड के लेवल पर कौन सी बुक को रिलीज किया जाता है, तो यहां पर रिलीज किया जाता है पिंक बुक को। ठीक है, और अगेन ये भी कौन रिलीज करता है, एफएसएसएआई ही रिलीज करता है। ठीक है, तो यहां पर पर्टिकुलरली बात किया था आपसे येलो बुक की, तो येलो बुक का एम आपको पता चल गया। इसके साथ साथ ऑरेंज और पिंक बुक का भी एम आपके सामने यहां पर ऑप्शंस में डिस्कस किया गया है।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि a large scale IT platform designed for food safety compliance through sampling and inspection is known as. यहां पर कह रहा है कि एक आईटी प्लेटफॉर्म को डिजाइन किया गया जो कि कंप्लायंस को सेट करता है सैम्पलिंग और इंस्पेक्शंस के थ्रू। इस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है फॉस्टेक, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है फॉस्टैग, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है फॉस्कोरिस, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है फॉस्कोसिर। ठीक है, तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is FOSCORIS. FOSCORIS का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है food safety compliance with regular inspection and sampling. अब देखो इंस्पेक्शन और सैम्पलिंग तो आपके क्वेश्चन में ही दिखा हुआ है, ठीक है, तो इंस्पेक्शन और सैम्पलिंग के ही बेसिस पर हम यहां पर कंप्लायंस को सेट करते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, that is FOSCORIS will be the right answer. आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि artificial ripening of fruits by ethylene gas is permitted up to the concentration of. Ethylene gas का इस्तेमाल करके अगर आप राइपनिंग करा रहे हो किसी भी पर्टिकुलरली वेजिटेबल की या फ्रूट की, जनरली हम राइपनिंग कराते हैं, तो उसमें मैक्सिमम कंसंट्रेशन उसका कितना होना चाहिए इथाइलिन गैस का? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि 200 ppm होना चाहिए parts per million, option number B कह रहा है 100 ppm, सी कह रहा है 150 ppm और डी कह रहा है 250 ppm। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is 100 ppm। Ethylene जो है इसको हम राइपनिंग हार्मोन भी बोलते हैं और एक टाइप का गैसियस सब्सटेंस होता है। इसको अप टू 100 ppm आप यूज कर सकते हो अगर किसी भी टाइप की फ्रूट की राइपनिंग आपको करानी है तो। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि the recommended healthy ratio of SFA, MUFA, PUFA is. देखो इन सबके बीच का रेशियो यहां पर बोल रहा है कि किस रेंज का होता है। SFA stands for saturated fatty acid, MUFA MUFA stands for mono unsaturated fatty acid, PUFA PUFA stands for poly unsaturated fatty acid. क्या रेशियो होना चाहिए इसका किसी भी टाइप के हेल्दी फूड में या हेल्दी डाइट में? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है वन टू वन का रेशियो होना चाहिए, बी कह रहा है वन थ्री वन का रेशियो होना चाहिए, सी कह रहा है टू वन वन का रेशियो होना चाहिए, डी कह रहा है कि वन, वन पॉइंट फाइव और वन का रेशियो होना चाहिए। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, that is one, one point five and one का रेशियो होना चाहिए। मतलब एसएफए और पीयूएफए का अमाउंट बराबर होना चाहिए, एमयूएफए का थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है। ठीक है, तो यही यहां पर पर्टिकुलरली रेशियो होता है। ध्यान देना आप, यहां पर इसको जंबल करके भी आपसे पूछा जा सकता है, पीयूएफए को बीच में भी ला सकता है, एमयूएफए को किनारे ला सकता है। तो ध्यान देना कि एमयूएफए के लिए मैक्सिमम है 1.5, बाकी के लिए आपका 1 एंड 1 है। क्लियर है? क्लियर है ये चीज? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि the food safety and standards regulation 2011 prescribes the limit of trans fats to be not more than dash percent by weight in वनस्पति। ठीक है, तो वनस्पति जो कि आपका क्या होता है, हाइड्रोजनेटेड फैट होता है, इसमें पर्टिकुलरली बात कर रहा है कि कितना लिमिट होनी चाहिए ट्रांस फैट्स की। ठीक है, किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 5%, बी कह रहा है 10%, सी कह रहा है 20% और डी कह रहा है 15%। तो देखो यहां पर इसका right answer according to the answer की ये था आपका 5%।
बट अगर हम यहां पर बात करें कि इसका एग्जैक्ट करेक्ट आंसर आज की डेट में क्या होगा, तो आज की डेट में इसका आंसर होगा टू परसेंट। क्यों इसका आंसर टू परसेंट होगा? तो देखो, लगातार इंडियन गवर्नमेंट या एफएसएसएआई आप कह सकते हो कि ट्रांस फैट जो कि हमारे हार्ट के लिए हानिकारक होते हैं, इसको लगातार कम करती जा रही है किसी भी टाइप के फैट में, ठीक है, या किसी भी टाइप के फूड प्रोडक्ट में। पर्टिकुलरली वनस्पति की अगर हम बात करें तो शुरुआत में इसको टेन परसेंट पे रखा गया था, फिर बाद में रिड्यूस करके फाइव परसेंट पे लाया गया, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में इसको रिड्यूस करके थ्री परसेंट पे लाया गया, और टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में, ये डेटा आप याद रखना, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की बात है कि इसको रिड्यूस करके अप टू टू परसेंट ओनली पर ला करके लिमिट कर दिया गया है। आने वाले भविष्य में इसको और कम किया जाएगा क्योंकि ये हमारे लिए हेल्दी नहीं होता है, ठीक है। तो आज की डेट के अकॉर्डिंगली अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहां पर आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू का डेटा यहां पर आप दोगे, two percent will be the right answer. लेकिन जब ये एग्जाम हुआ था उसके अकॉर्डिंगली और आंसर की के अकॉर्डिंगली यहां पर राइट आंसर है फाइव परसेंट। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि which of the following is a water soluble pigment present in milk. देखो, पिगमेंट इन मिल्क तो आप लोगों ने पढ़ा होगा, बट यहां पर ध्यान देना कि वाटर सॉल्युबल पिगमेंट की बात कर रहा है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कैरोटीन, बी है लैक्टोफ्लेविन, सी है जेंथोफिल्स एंड डी है क्लोरोफिल। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is lactoflavin. Lactoflavin is a water soluble pigment and it is present in milk. बात करें अगर हम कैरोटीन की, तो जी हां, ये भी पाया जाता है मिल्क में, बट ये कैसा है? ये है फैट सॉल्युबल पिगमेंट, इस वजह से ये राइट आंसर नहीं है। अभी यहां पर वाटर सॉल्युबल की जगह फैट सॉल्युबल होता तो आपका राइट आंसर होता ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि how many notified laboratories exist for sample analysis as per provisions of section number forty three of FSS act. FSS act के सेक्शन नंबर फोर्टी थ्री के अकॉर्डिंगली कितनी नोटिफाइड लैबोरेटरीज एग्जिस्ट करती हैं? तो देखो, यहां पर कुछ पर्टिकुलरली नाम नहीं दिया गया कि रेफरल फूड लैबोरेटरी की बात हो रही है या किसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ लैब की बात हो रही है। फिर भी अगर ऑफिशियल आंसर की, की अगर हम बात करें तो यहां पर जो आंसर कंसीडर किया गया वो था option number D, that is nineteen laboratory. उस समय के डेटा के अकॉर्डिंगली ये बात की गई होगी, जाहिर सी बात है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में नोटिफिकेशन आया था, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में एग्जामिनेशन हुए थे, उस समय के अकॉर्डिंगली यहां पर नाइनटीन को एग्जैक्ट करेक्ट आंसर माना गया है। अगर किसी पर्टिकुलर फूड लैबोरेटरी की बात किया होता तो हम उसके डेटा के बारे में अभी हम आगे बात करते। यहां पर इस क्वेश्चन में हम अकॉर्डिंग टू दी आंसर की ही आपको आंसर मार्क कर रहे हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। देखो, अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि कोलेस्ट्रॉल फ्री प्रोडक्ट, किसी भी प्रोडक्ट में अगर क्लेम किया गया है कि वो कोलेस्ट्रॉल फ्री है, ठीक है, तो वहां पर कितना minimum milligram of cholesterol per serving present होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है zero point five milligram, option number B कह रहा है वन मिलीग्राम, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है वन पॉइंट फाइव मिलीग्राम और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है टू मिलीग्राम। तो देखो, यहां पर अगर हम एफएसएसएआई के डेटा के अकॉर्डिंगली बात करें, इनमें से कोई भी ऑप्शन करेक्ट है ही नहीं, क्योंकि एफएसएसएआई के रेगुलेशंस में सीधे-सीधे मेंशन किया गया है कि अगर आप कोलेस्ट्रॉल फ्री प्रोडक्ट किसी भी फूड में क्लेम करते हो तो वहां पर 5 mg of cholesterol पर सर्विंग होना चाहिए, ठीक है, 5 mg ऑफ कोलेस्ट्रॉल। यहां पर 5 mg तो कहीं लिखा ही नहीं हुआ है। देखो एफडीए में कहीं कहीं ये डेटा देखने को मिलता है फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंगली कि 2 mg of cholesterol पर सर्विंग अगर कहीं पर प्रेजेंट है कोलेस्ट्रॉल, तब उसे हम क्या मानेंगे, कोलेस्ट्रॉल फ्री मानेंगे। बट इंडिया में एफएसएसएआई के अकॉर्डिंगली इसको 5 mg पर लिमिट किया गया है, 5 mg ऑप्शन में है नहीं, इस वजह से यहां पर जो right answer according to the answer की था वो था 2 mg of cholesterol पर सर्विंग, यानी 100 ग्राम में जो अमाउंट ऑफ कोलेस्ट्रॉल होना चाहिए वो 2 mg होना चाहिए। इससे ज्यादा है तो कोलेस्ट्रॉल फ्री नहीं माना जाएगा, लेकिन एफएसएसएआई तो कह रही है कि इससे ज्यादा भी होगा, 5 mg भी होगा, तब भी कोलेस्ट्रॉल फ्री माना जाएगा। और न्यूट्रिशन एंड लेबलिंग क्लेम के नाम से एक वीडियो मैंने डाल रखा है यूट्यूब पर, आप इसके बारे में डिटेल में जाकर के और भी जो दूसरे क्लेम्स होते हैं उसके बारे में भी देख सकते हो। तो अगर इसको अगर आप क्लेम करते हो उस समय इस क्वेश्चन को पर्टिकुलरली, तो टीपीएससी को इस क्वेश्चन को कंसीडर करना पड़ता और हो सकता था कि इस क्वेश्चन पर आपको बोनस मार्क भी मिलते। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि maximum permissible limit for use of sodium benzoate in squash as and appetizer is. Squash या एपेटाइजर में कितना अमाउंट ऑफ सोडियम बेंजोएट, जो कि एक टाइप का प्रिजर्वेटिव है, आप इसको कितने अमाउंट तक ऐड कर सकते हो? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 350 ppm, बी कह रहा है 600 ppm, सी कह रहा है 100 ppm और डी कह रहा है 400 ppm। यहां पर इसका राइट आंसर होगा option number B, that is 600 ppm। इसको रेगुलेशंस में आपके दिखाया गया है, लिखा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। तो food safety and standard regulation 2018 में वहां पर मेंशन किया गया है कि 600 ppm मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट है किसकी, सोडियम बेंजोएट की, अगर आप उसे एज अ प्रिजर्वेटिव ऐड करना चाहते हो स्क्वैश में या एपेटाइजर्स में। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि any food safety officer under the act rules may be punished if he or she vexatiously and without reasonable ground seizes any article of food or adulterant. As per the section 39 of FSS Act, punishment may be as penalty which may extend up to. देखो यहां पर कहना क्या चाहता है क्वेश्चन, इसको समझते हैं। कोई फूड सेफ्टी ऑफिसर है, ये गया और किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर के यहां से सैंपल उठाया और गलत तरीके से उसको सीज कर दिया, बिना किसी रीजनेबल ग्राउंड के, बिना बताए ही उसको सीज कर दिया जाकर के, ठीक है, कोई रीजन वहां पर दिया ही नहीं। तो according to the section 39 of FSS act, section 39 of FSS act के अकॉर्डिंगली यहां पर कितना अमाउंट उसको फाइन पे करना पड़ सकता है, ठीक है। ऑप्शन ए कह रहा है कि रुपीज 25,000, बी है रुपीज 50,000, सी है रुपीज 1 लाख एंड डी है रुपीज 5 लाख। तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा up to 1 lakh rupees. Section number 39 में क्लियरली मेंशन किया गया है कि कोई भी फूड सेफ्टी ऑफिसर बिना किसी रीजनेबल बैकग्राउंड के किसी भी फूड कमोडिटी को सीज नहीं कर सकता है। अगर उसने ऐसा किया है तो अप टू 1 लाख रुपीज उसको फाइन भरना पड़ सकता है।
ज्यादातर केसेस में आप देखते हो कि food safety, food business operators को फाइन भरना पड़ता है, लेकिन यहां पर फूड सेफ्टी ऑफिसर के ऊपर भी फाइन लगाया जा सकता है। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the Codex Alimentarius Commission works with how many UN official languages. Codex Alimentarius Commission United Nations की कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस को अपना ऑफिशियल लैंग्वेज मानता है? क्लियर? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है सिक्स, बी कह रहा है सेवन, सी कह रहा है फाइव और डी कह रहा है एट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is six. देखो यहां पर तीन एशियन लैंग्वेजेस हैं और तीन यूरोपियन लैंग्वेजेस हैं जिसको कंसीडर किया जाता है as official language of Codex Alimentarius Commission. Asian languages की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो अरबिक एक टाइप की एशियन लैंग्वेज है, अरबिक को कंसीडर किया जाता है यहाँ पर। उसके अलावा रशियन भी एक टाइप की क्या है, एशियन लैंग्वेज है, इसको भी कंसीडर किया जाता है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा चाइनीज को भी कंसीडर किया जाता है यहाँ पर। तीन लैंग्वेजेस हो गई एशिया की, तीन लैंग्वेजेस यूरोप की भी हैं। कौन कौन सी हैं? फ्रेंच है, फ्रेंच को भी कंसीडर किया जाता है एज अ ऑफिशियल लैंग्वेज। इसके अलावा स्पेनिश है, स्पेनिश को भी हम कंसीडर करते हैं, यानी कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन कंसीडर करता है। और लास्ट और बहुत ही कॉमन सी लैंग्वेज है इंग्लिश, ठीक है। तो टोटल यहां पर आपको सिक्स लैंग्वेजेस देखने को मिल गई। तीन एशियन लैंग्वेजेस है, अरबिक, रशियन, चाइनीज, और तीन यूरोपियन लैंग्वेज है, French, Spanish and English. Clear है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि TBT in food safety stands for. TBT का मतलब क्या है फूड सेफ्टी के पर्सपेक्टिव में? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है total barriers to trade, option number B कह रहा है technical barriers to trade, option number C कह रहा है total barriers to transportation, option number C कह रहा है टेक्निकल बैरियर्स टू ट्रांसपोर्टेशन। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is technical barriers to trade. WTO TBT agreement एक ऐसा एग्रीमेंट है जहां पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में प्रेजेंट जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं उन सब ने मिलकर के इस एग्रीमेंट पर साइन किया है। इस एग्रीमेंट पर साइन करने के बाद जितनी भी कंट्रीज हैं उन कंट्रीज में एक एग्रीमेंट होता है कि कभी भी जब भी हमको इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना होगा किसी भी टाइप के कमोडिटी का, तो हम किसी भी टाइप का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे किसी भी कंट्री के साथ। आपसी मतभेद कितने भी हों हमारे, हम यहां पर कोई भी टेक्निकल बैरियर नहीं क्रिएट करेंगे ताकि जितनी भी आसानी से, जितनी भी स्मूथली आप ट्रेड करना चाहो कर सको। यही वजह है कि डब्ल्यूटीओ टीबीटी एग्रीमेंट पर डब्ल्यूटीओ के मैक्सिमम मेंबर्स ने मिलकर के साइन किया हुआ है। क्लियर? तो यहां पर टीबीटी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Technical barrier to trade. Clear है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि as per FSS regulations the tolerance limit of insecticide hydrogen phosphide, एक इंसेक्टिसाइड है जिसका नाम है हाइड्रोजन फॉस्फाइड, उसका टॉलरेंस लिमिट कितना होना चाहिए ग्रेन्स में, ठीक है, किसके अकॉर्डिंगली? एफएसएस रेगुलेशंस के अकॉर्डिंगली। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि 0.05 mg पर केजी पीपीएम, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 0.001 mg पर केजी पीपीएम, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है 0.100 mg पर KG ppm, option number D कह रहा है नन ऑफ दीज। तो देखो हाइड्रोजन फॉस्फाइड की अगर हम बात करें फूड ग्रेन्स में तो बिल्कुल ही निल अमाउंट इसका होना चाहिए। बिल्कुल भी अगर इसका अमाउंट प्रेजेंट है तो ये रेगुलेशंस में कहीं पर मेंशन नहीं किया गया, वहां पर सीधे सीधे इसके आगे एन आई एल निल लिखा हुआ है। नील यहां पर कहीं पर ऑप्शन में है नहीं, या जीरो जीरो होता तब भी हम उसको कंसीडर कर लेते। इस वजह से इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, that is that is none of these. Clear है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि which country is regional coordinator for FAO WHO coordinating committee for Asia. Asia की अगर हम बात करें तो यहां पर एफएओ WHO की कोऑर्डिनेटिंग कमेटी कौन सी है? रीजनल कोऑर्डिनेटिंग कमेटी, ठीक है, एशिया, एशिया में। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है चाइना है, बी कह रहा है श्रीलंका, सी कह रहा है इंडिया और डी कह रहा है बांग्लादेश। तो ये देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा चाइना। चाइना क्या है? कोऑर्डिनेटिंग कमेटी कंट्री है एशिया की एफएओ WHO में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि maximum level of mercury contamination in fish as per FSS regulation 2011 is. FSS 2011 regulation के अकॉर्डिंगली फिश में मरकरी का कंटामिनेशन कितने लेवल तक परमिसिबल है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि 0.5 ppm बाई वेट होना चाहिए maximum to maximum. Option number C B कह रहा है 0.005 ppm by weight. Option number C कह रहा है 5 ppm by weight. Option number D कह रहा है 0.05 ppm बाई वेट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is 0.5 ppm by weight. Important question है, मरकरी इन फिश, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये पूछे गए हैं एक दो बार और भी दूसरे डिफरेंट एग्जाम्स में आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। इसको आप स्टार मार्क कर लेना। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि food safety and standards act 2006 contains dash number of chapters and dash number of sections. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बेसिक सा क्वेश्चन है। टोटल कितने चैप्टर्स होते हैं एफएसएसए 2006 में और टोटल कितने सेक्शंस होते हैं? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 9 चैप्टर्स 83 सेक्शंस, बी कह रहा है 10 चैप्टर्स 97 सेक्शंस, सी कह रहा है 11 चैप्टर्स एंड 113 सेक्शंस, डी कह रहा है 12 चैप्टर्स एंड 101 सेक्शंस। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 12 चैप्टर होते हैं, 101 सेक्शन होते हैं। इसके अलावा दो शेड्यूल भी होता है, ठीक है, दो शेड्यूल भी होते हैं। क्लियर? तो ये चीजें आप याद रखना कि 12 चैप्टर्स हैं, ठीक है। इन्हीं चैप्टर्स में टोटल नंबर ऑफ सेक्शंस को अगर हम देखें तो 101 है और टोटल दो शेड्यूल भी अलग से ऐड किए गए हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि microbiological testing at various points in the cooking process of a whole roast chicken to confirm the destruction of pathogens is an example of. कह रहा है कि अगर आपके पास कोई भी एक इंडस्ट्री है, स्मॉल स्केल हो या जैसी भी हो, वहां पर आप क्या करते हो कि रोस्टिंग करते हो चिकन की, ठीक है। अब आप उसमें कर रहे हो माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग्स अलग-अलग पॉइंट पर जाकर के।
मतलब किस किस पॉइंट पर आप कर सकते हो। रॉ फॉर्म में है तब भी आप उसकी माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग कर सकते हो, इसके अलावा जब आप कुक्ड फॉर्म में आ गई है तब उसकी टेस्टिंग कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है कि to confirm the destruction of pathogens, मतलब यहाँ पर डिस्ट्रक्शन हुआ है कि नहीं पैथोजेंस का। बेसिकली आप एक ट्रीटमेंट दोगे, उस ट्रीटमेंट के बाद आप ये सोचोगे कि यहाँ पर जो पैथोजेंस हैं वो डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, ठीक है। अब आगे जब वो बढ़ गया है, वो फूड प्रोडक्ट आगे चला गया है, तो वहाँ पर आपको टेस्टिंग करनी है कि अभी वो पैथोजन प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो, यहाँ पर बातें क्या कर रहा है, ऑप्शंस में क्या दिए हैं, ऑप्शंस में यहाँ पर दिए हुए हैं प्रिंसिपल्स ऑफ हैसेप। बेसिकली कौन से प्रिंसिपल को आप फॉलो करते हो अगर आप माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग कर रहे हो अलग अलग पॉइंट्स पे। तो ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि आप वेरीफाई करते हो, वेरिफिकेशन करते हो। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है corrective actions, option number C कह रहा है hazard analysis, option number D कह रहा है क्रिटिकल लिमिट्स। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is verification. Verification में आप वेरीफाई करोगे ना कि यहां पर जो आपका रोस्टेड चिकन था उसमें माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग पास हो रही है या नहीं हो रही है, यही वेरीफाई करोगे ना। हैजार्ड एनालिसिस में आप क्या करोगे कि उसमें किसी भी टाइप का फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल कंटामिनेंट या हैजार्ड प्रेजेंट है या नहीं है। क्रिटिकल लिमिट्स में क्या करते हो कि आप एक लिमिट तय करते हो, जैसे कि पास्चराइजेशन का टेम्परेचर और टाइम का कॉम्बिनेशन, आप इसको लिमिट को तय करते हो ना कि इतनी लिमिट होनी चाहिए, ठीक है। करेक्टिव एक्शंस में आप क्या करते हो कि सपोज that किसी भी चीज को वहां पर फॉलो आपने किया और हो नहीं पाया, सपोज that पास्चराइज आपने किया लेकिन पास्चराइज प्रॉपरली हो नहीं पाया, तो आप इसके लिए कुछ करेक्टिव एक्शंस लोगे। बेसिकली आप उसको दोबारा से रीहीटिंग वगैरह कराओगे तो वो करेक्टिव एक्शन हो जाएगा। लेकिन जब आप माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग करते हो वेरियस स्टेजेस पर, तो ये आएगा आपका वेरिफिकेशन के अंतर्गत। क्लियर है ये चीज? ये कौन सा नंबर का प्रिंसिपल है? ये six number of principle of HACCP, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि which section of food safety act 2006 contains the establishment of food safety and standards authority of India. Very important and very easy question. Food safety and standards authority of India का एस्टेब्लिशमेंट किस सेक्शन में बोला गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है सेक्शन नंबर टू, बी कह रहा है सेक्शन नंबर फोर, सी कह रहा है सेक्शन नंबर वन और डी कह रहा है सेक्शन नंबर एट। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is section number four. Section number four में सीधे सीधे यही मेंशन किया ही गया है, establishment of food safety and standards authority of India, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि the World Trade Organization WTO was established on, मतलब किस डेट को उसको एस्टेब्लिश किया गया था। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है second May two nineteen eighty five, option number B कह रहा है first of January 1995, option number C कह रहा है fifth of March 1990, option number D कह रहा है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर 1997। देखो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी है, काफी बार ये पूछा भी गया है अलग अलग टाइप के एग्जाम्स में। फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 को स्टैब्लिश किया गया था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को, और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। एक टाइप का इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है ना, हेडक्वार्टर इसका है जेनेवा में, ठीक है। और जेनेवा कहां पर है, ये है स्विट्जरलैंड में, ठीक है।
स्विट्जरलैंड में जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। किसका हेडक्वार्टर है? WTO, that is World Trade Organization का। आइए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि the food hygiene rating of FSSAI has maximum score of. Food hygiene rating जो दी जाती है FSSAI के द्वारा किसी भी वेंडर को या किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर को, तो उसमें मैक्सिमम स्कोर कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 10, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 100, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है 5 और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है 50। देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. On the scale of 100 यहां पर रेटिंग दी जाती है और इसके साथ साथ अलग अलग टाइप की स्माइलीज के बेसिस पर भी यहां पर रेटिंग दी जाती है। 81 से 100 के बीच में अगर आपका स्कोर है तो 5 स्माइली को दिया जाता है, ठीक है। ऐसे ही स्माइलीज कम होती चली जाती हैं, ठीक है। अगर 1 स्माइली है तो इसका मतलब है कि लेस देन 20 है आपका स्कोर और यहां पर यह बहुत ही पुअर स्कोर माना जाता है। और सबसे अच्छा स्कोर माना जाता है 100 को या फिर 80 टू 100, 81 टू 100 का जो यहां पर रेंज होता है, यहां पर 5 स्माइलीज आपको दी जाती हैं, ठीक है। जैसे स्टार रेटिंग होती है पावर कंजम्पशन के लिए अलग अलग टाइप के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स में, वैसे ही अब हाइजीन रेटिंग होने लगी है किसी भी टाइप का फूड बिजनेस ऑपरेटर के लिए, वहां पर स्माइलीज के फॉर्म में रेटिंग दी जाती है। क्लियर हुआ ये? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि what is the term used for the amount of food additive which can be ingested daily over a life time without appreciable health risk. यहां पर बोल रहा है कि किस टर्म को यूज किया जाता है जब आप किसी भी फूड एडिटिव को डेली कंज्यूम कर सकते हो एक प्रॉपर लिमिट पर बिना किसी हेल्थ रिस्क के, इसके लिए कौन से टर्म का यूज किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है आरडीए, बी कह रहा है एडीआई, सी कह रहा है एमपीएल और डी कह रहा है एफडीए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, that is ADI. ADI का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल डेली इंटेक, ठीक है। एक्सेप्टेबल डेली इंटेक का मतलब है कि आप इतना amount of particular food additive को अगर रोज कंज्यूम करते हो तो आपके ऊपर किसी भी टाइप का हेल्थ रिस्क नहीं होने वाला है through out the life. Clear है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि what should be the level of luminance in cooking section in a hotel और रेस्टोरेंट। किसी भी होटल या रेस्टोरेंट में जो ल्यूमिनेंस होता है, बेसिकली जो अमाउंट ऑफ लाइट की इंटेंसिटी होती है वो कितनी होनी चाहिए जहां पर कुकिंग एरिया है, बेसिकली जहां पर फूड को प्रोसेस किया जा रहा है, जहां पर खाना बनाया जा रहा है, पकाया जा रहा है, वहां पर कितनी ल्यूमिनेंस होनी चाहिए, अमाउंट ऑफ लाइट इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 200 लक्स, लक्स यहां पर यूनिट होती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी की, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 300 लक्स, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है 400 लक्स और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है 500 लक्स। तो जहां पर भी फूड को पकाना है किसी भी होटल या रेस्टोरेंट में, उसके लिए मिनिमम यहां पर 500 लक्स की अमाउंट ऑफ लाइट होनी चाहिए, ठीक है।
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि the provisions of tolerance limit of pesticides, veterinary drug residues, antibiotic residues and microbial counts in food is in which section of the Food Safety and Standards Act 2006। देखो pesticide, veterinary drug residues, antibiotic residues और माइक्रोबियल काउंट कौन से सेक्शन में मेंशन किया गया है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है सेक्शन नंबर 24, बी कह रहा है सेक्शन नंबर 22, सी कह रहा है सेक्शन नंबर 21 एंड डी कह रहा है सेक्शन नंबर 20। तो देखो यहां पर इसको मेंशन किया गया है सेक्शन नंबर 21 में। सेक्शंस देखो कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सेक्शन नंबर 4 से अभी पीछे क्वेश्चन पूछा गया था, इसके अलावा एक और सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन था, अभी यहां पर तीसरा, यहां पर सेक्शन से रिलेटेड सिर्फ क्वेश्चन आपके सामने पूछ लिया गया है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको सेक्शंस याद रखने हैं, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि dash is the platform by FSSAI to promote food donation, stop food wastage and food loss in the country. मतलब यहां पर एक प्लेटफॉर्म सेट किया है एफएसएसएआई ने जिससे कि फूड डोनेट कर सके कोई भी फूड बिजनेस ऑपरेटर या कोई वॉलंटियर, या फिर फूड के वेस्टेज को कम किया जा सके, या फिर फूड लॉस को कम किया जा सके। बेसिकली बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं जहां पर फूड को वेस्ट कर दिया जाता है जब उनका कोई भी फूड बचता है, ठीक है, रात में। तो इसके लिए पर्टिकुलरली एक ऐसे प्लेटफॉर्म को सेट किया गया जहां पर फूड को वेस्ट होने से अच्छा है कि ऐसे लोग जो जरूरतमंद हैं, जिनकी हंगर की वजह से मौत हो जाती है, ऐसे लोगों में जाकर के उस फूड को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। उसी फूड को नहीं, यहां पर उस फूड की सेफ्टी भी बरकरार रहनी चाहिए। इसके अलावा कोई भी अगर वॉलंटरी, वॉलंटियर हो जो कि यहां पर अपनी मर्जी से किसी भी टाइप के फूड को डोनेट करना चाहता है तो वो कर सके। तो कौन सा प्लेटफॉर्म है बेसिकली ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि the Indian food sharing alliance, B कह रहा है the Indian food saving alliance, C कह रहा है the Indian food security alliance and D कह रहा है the Indian food sharing agency. तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is the Indian food sharing alliance. ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप जरूरतमंदों को खाना प्रोवाइड करा सकते हो और आपके होटल का खाना भी वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि verification procedure to determine if the HACCP program is working properly should not be conducted by. देखो वेरिफिकेशन जो स्टेप होता है, सिक्स्थ स्टेप ऑफ या sixth principle of hazard analysis and critical control point, HACCP, ठीक है। तो यहां पर बोल रहा है कि वेरिफिकेशन अगर करना है तो कौन ऐसा व्यक्ति है जो नहीं कर सकता है इन फॉलोइंग ऑप्शंस में से, ठीक है। ऑप्शन ए कह रहा है कि external consultant, option number B कह रहा है the individual responsible for performing normal monitoring and corrective actions, option number C कह रहा है a properly trained person from another department, option number D कह रहा है द हैसप टीम लीडर।
यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्यों हो जाएगा? देखो ये एक ऑर्डिनरी इंडिविजुअल है ना, जो कि सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल मॉनिटरिंग करता है और करेक्टिव एक्शंस लेता है किसी भी टाइप की इंडस्ट्री में। ना तो ये ट्रेंड पर्सन है, ना तो ये हैसप की टीम का लीडर है और ना ही ये कोई एक्सटर्नल कंसल्टेंट है। ये सबके सब जितने भी लोग आपको दिख रहे हैं ये बहुत ही ट्रेंड पर्सन्स होते हैं। इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है इसमें जितने भी लोग होते हैं बहुत ही ट्रेंड और बहुत ही एक्सपीरियंस्ड लोग होते हैं। वो लोग ये सारा काम कर सकते हैं वेरिफिकेशन का। ये एक नॉर्मल इंडिविजुअल, ऑर्डिनरी इंडिविजुअल जिसको की ट्रेनिंग नहीं मिली है वो नहीं परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि irradiated food is marked with. Basically बोल रहा है कि अगर किसी भी फूड को इरेडिएशन दिया गया है, इरेडिएटेड फूड है, तो उसका जो पैकेजिंग रहेगा उसमें कौन सा लोगो होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है हैसप का लोगो होना चाहिए, बी कह रहा है एफएसएसएआई का लोगो होना चाहिए, सी है रेड्यूरा लोगो होना चाहिए और डी है आईएसओ का लोगो। तो देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is Radura logo. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार रिपीटेडली इसको लगातार पूछा जा रहा है। और देखो पुराने टाइम में इसको इसलिए ज्यादा पूछा गया कि उसी टाइम इसको हाल ही में रिलीज किया गया था। ठीक है, अभी आने वाले टाइम में जो भी नए लोगों को रिलीज किया जाता है आपको उस पर विशेष ध्यान देना है। उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको different kind of food safety officer के एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि grey mould rot is caused by. Grey mould rot किस वजह से कॉज होता है? बेसिकली इसके पीछे का कॉजेटिव एजेंट या कॉजेटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है बॉट्राइटिस की स्पीशीज, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है ट्राइकोडर्मा की स्पीशीज, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है पेनिसिलियम की स्पीशीज और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है फाइटोप्थोरा की स्पीशीज। तो देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is botrytis की स्पीशीज। पर्टिकुलरली कौन सी स्पीशीज यहां पर कॉज करती है ग्रे मोल्ड रॉट? तो बॉट्राइटिस की सिनेरिया, ये चीज याद रखना, बॉट्राइटिस सिनेरिया कभी कभी पूछ लिया जाता है आपसे। ये जो स्पीशीज है ये ग्रे मोल्ड रॉट कॉज करती है और ये है क्या? ये एक टाइप का फंजाई है। ठीक है, ये एक टाइप का फंजाई है। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि green patches on the surface of meat is due to. Meat के सरफेस पर जो ग्रीन कलर के पैचेस आ जाते हैं इसके पीछे की क्या वजह है, कौन सा कॉजेटिव एजेंट या कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है Penicillium expansum, option number B कह रहा है स्यूडोमोनास सिनसाइनिया, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है Clostridium herbarum, option number D कह रहा है क्रोमोबैक्टीरियम लिविडम। देखो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, that is Penicillium expansum. इसकी वजह से ग्रीन कलर के पैचेस पड़ जाते हैं रॉ मीट के ऊपर। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि micro organism involve in ergot poisoning is. Ergot poisoning के लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्सिबल होता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है Bacillus cereus, option number B कह रहा है Aspergillus flavus, option number D कह रहा है, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है क्लेविसेप्स परप्यूरिया और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है एशरिचिया कोलाई। देखो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is Claviceps. ये क्लेविस नहीं होगा, क्लेविसेप्स होगा, क्लेविसेप्स परप्यूरिया, ठीक है। ये कॉजेटिव एजेंट होता है एर्गॉट का, ठीक है। एर्गोटिज्म को कॉज करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वो होता है क्लेविसेप्स परप्यूरिया। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि in which type of chromatography the stationary phase held in a narrow tube and the mobile phase is forced through it under pressure. कह रहा है कि एक नैरो ट्यूब के अंदर स्टेशनरी फेज होता है और मोबाइल फेज को उसके अंदर फोर्सफुली प्रेशराइज करके भेजा जाता है। ये किस टाइप की क्रोमेटोग्राफी है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, बी है प्लेनर क्रोमेटोग्राफी, सी है लिक्विड क्रोमेटोग्राफी और डी है गैस क्रोमेटोग्राफी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, that is column chromatography. Clear? ये जो मैकेनिज्म फॉलो किया जा रहा है ये कॉलम क्रोमेटोग्राफी के केस में फॉलो किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है Codex Alimentarius standards are used by, किसके द्वारा कोडेक्स एलिमेंटेरियस स्टैंडर्ड्स को यूज किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है governments to protect consumers health and ensure fair practices in food trade. Option number B कह रहा है codex members to protect consumers health and ensure fair practices in food trade. Option number C कह रहा है members of public to protect health and ensure fair practices in food trade. Option number D कह रहा है food manufacturers to promote food trade. देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, that is codex members to protect consumers health. Codex के जो मेंबर्स हैं, मेंबर कंट्रीज हैं, वो यहाँ पर कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन को यूज करती हैं। किस लिए यूज करती हैं? ताकि कंज्यूमर जो है उसकी हेल्थ जो है वो फेयर रहे और जो भी आपका फूड का ट्रेड हो रहा है उसमें फेयर प्रैक्टिसेस को फॉलो किया जाए। ठीक है, कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन बेसिकली एक ऐसा कमीशन है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर फूड के स्टैंडर्ड्स को बनाने का काम करता है। मैक्सिमम जो आपके नेशनल लेवल की एजेंसीज हैं और अथॉरिटीज हैं, जैसे कि food safety and standards authority of India की अगर हम बात कर लें तो ये भी बहुत सारे फूड्स के लिए कोडेक्स के स्टैंडर्ड्स को ही फॉलो करता है। क्लियर है? आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है ribotyping is a method to identify and classify bacteria, ठीक है, based upon differences in R DNA. देखो पहली चीज तो राइबोटाइपिंग के लिए आर आर एन ए का यूज किया जाता है, पहली चीज, ठीक है, तो यहां पर आर आर एन ए होना चाहिए। Under this category databases for which of the following bacteria have not been established. यहां पर कह रहा है कि राइबोटाइपिंग जो कि एक टाइप का मेथड है जिसमें कि आइडेंटिफाई किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है डिफरेंट काइंड ऑफ बैक्टीरियाज को based upon differences in R R N A, ribosomal RNA के डिफरेंसेस के बेसिस पर। आगे बोल रहा है कि इस कैटेगरी के डेटाबेसेस में कौन से बैक्टीरिया को इंक्लूड नहीं किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है लिस्टेरिया, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है स्टेफाइलोकोकस, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है सैल्मोनेला, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है नन ऑफ दीज। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, none of these, क्योंकि यहां पर जितने भी बैक्टीरियाज को मेंशन किया गया है सबके आइडेंटिफिकेशन के लिए और क्लासिफिकेशन के लिए राइबोटाइपिंग का यूज किया जाता है, आरआरएनए को यूज में लाया जाता है।
क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि the objective of ISO 22000 is, ISO 22000 का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है certification for production plants, option number B कह रहा है minimise waste, option number C कह रहा है establish food safety management system, option number D कह रहा है नन ऑफ द अबव। तो देखो आईएसओ 22000 फैमिली जो है, अगर उसका फुल फॉर्म ही अगर आप देखोगे तो ये है एफएसएमएस, ठीक है। अब देख लो ऑप्शन में एफएसएमएस कहां पर है, ये आपके सामने दिख रहा है FSMS, food safety and management system. बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि under FSS regulations food authority shall consist of a chairperson and the members numbering, ठीक है। तो यहां पर बोल रहा है एफएसएस रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग फूड अथॉरिटी के पास एक चेयरपर्सन होना चाहिए और, और कितने मेंबर्स होने चाहिए। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है 18, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 20, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है 22, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है 25। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा a chairperson, a chairperson along with 22 members, और इनमें से भी 1/3 शुड बी वुमेन्स। ये चीजें एकदम क्लियर हैं, आपने पढ़ी हुई भी होंगी, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is 22 other members along with the chairperson. आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि in food analysis real time PCR test are not used for which of the following. जब आप फूड को एनालाइज करते हो तो वहां पर रियल टाइम पीसीआर टेस्ट का इस्तेमाल करते हो। PCR means polymerase chain reaction, ठीक है। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का इस्तेमाल आप किसके लिए नहीं करते हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है detection of pathogenic micro organisms, option number B कह रहा है detection of GM organisms, option number C कह रहा है identification of allergens, option number D कह रहा है नन ऑफ द अबव। तो देखो यहां पर सबके लिए आप पीसीआर टेस्ट का इस्तेमाल करते हो, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, that is none of the above. Clear है? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि under FSS regulations the desired quantity of milk sample required to be sent to food analyst is. ये कह रहा है कि एफएसएस रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग अगर कोई फूड सेफ्टी ऑफिसर गया किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर के पास और वहां पर सैंपल्स को कलेक्ट करता है और वो जो फूड बिजनेस ऑपरेटर है वो मिल्क या मिल्क से रिलेटेड बिजनेस को ऑपरेट कर रहा है, वहां पर इसको फूड सेफ्टी ऑफिसर को सैंपल को कलेक्ट करना है। किसके सैंपल को? मिल्क के सैंपल को कलेक्ट करना है। तो कितना मिनिमम अमाउंट ऑफ सैंपल उसको लेकर के फूड एनालिस्ट के पास भेजना होगा। बेसिकली दूध को आप चेक करना चाहते हो, आप फूड सेफ्टी ऑफिसर हो, किसी दुकानदार के पास गए हो, कितना मिनिमम अमाउंट ऑफ सैंपल लेकर के फूड एनालिस्ट के पास भेजोगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि 700 ml लोगे, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है 600 ml लोगे, सी कह रहा है 500 ml और डी कह रहा है 250 ml। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, that is 500 ml।
Minimum 500 ml that is half of a litre आपको सैंपल को कलेक्ट करना पड़ेगा अगर आप मिल्क की सैंपल को देखना चाहते हो, उसकी टेस्टिंग कराना चाहते हो। प्लस इस सैंपल को कलेक्ट करने के बाद जो फूड सेफ्टी ऑफिसर्स होते हैं, इस सैंपल का जो भी प्राइस होता है उसको देने का काम करते हैं फूड बिजनेस ऑपरेटर को। यह भी रूल है, बिना पैसा दिए आप किसी से सैंपल तक भी नहीं ले सकते हो फॉर टेस्टिंग पर्पज ऑल्सो। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है which among the following is not repealed in FSS act 2006। 2006 का जो एफएसएस एक्ट आया उसके अंदर कौन सा ऐसा एक्ट था जिसको रिपील नहीं किया गया? ठीक है, बहुत सारे number of act, 7 to 8 number of act को रिपील कर दिया गया under a single umbrella system that is food safety and standards act 2006। ठीक है, बट इनमें से कौन सा है जो कि नहीं किया गया? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, बी कह रहा है prevention of food adulteration act, C कह रहा है द फूड प्रोडक्ट ऑर्डर 1955, डी कह रहा है the meat food product order 1973। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A that is consumer protection act. इसको छोड़ करके बाकी इसमें जितने भी मेंशन किए गए हैं सबको रिपील किया गया है, सबको लाया गया है under single umbrella system that is food safety and standards act 2006। Clear है? आगे चलते हैं हम लोग। ये रहा आपका लास्ट क्वेश्चन जिसमें आपसे पूछ रहा है the first railway station to get eat right station rating by FSSAI is. Food safety and standards authority of India द्वारा कौन सा ऐसा पहला रेलवे स्टेशन था जिसको कि ईट राइट स्टेशन का दर्जा प्राप्त हुआ? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है मुंबई सेंट्रल स्टेशन को, ऑप्शन नंबर बी कह रहा है न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन को, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है इंदौर को, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है चेन्नई सेंट्रल को। देखो स्टैटिक जीके का पोर्शन एक टाइप से एफएसएसएआई से रिलेटेड और ये कभी चेंज नहीं होने वाला क्योंकि ये फर्स्ट रेलवे स्टेशन है जिसको कि ईट राइट स्टेशन का दर्जा मिला था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A that is Mumbai central. ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये थे आज आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो कि पार्ट बी में या second part of the Tripura food safety officer में पूछे गए। आशा करते हैं कि आपको ये सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ किसी नए वीडियो में। Until then thank you.